Hello students, good morning. IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में ज्योतिष एवं खगोल विद्या के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा फ्रेंड्स, ज्योतिष एवं खगोल विद्या का विकास भारत में प्राचीन काल से ही चलता आ रहा है, ठीक है। और दुनिया को भी हम लोगों ने ज्योतिष और खगोल विद्या के बारे में काफ़ी सहयोग किया है। तो इन्हीं सब बातों के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा चैनल को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी पहुंच सके, ठीक है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं ज्योतिष एवं खगोल विद्या का विकास। भारतीय ज्योतिष का इतिहास भी अत्यंत प्राचीन है। वेदों को भली भांति समझने के लिए जिन छह वेदांगों की रचना की गई थी उनमें अंतिम ज्योतिष है। यह यज्ञ याग के उचित समय का निर्देश करता है। इसके लिए समय शुद्धि की महती आवश्यकता होती है। यज्ञ के कुछ विधानों का संबंध संवत्सर तथा ऋतु से भी होता था। नक्षत्र, तिथि, पक्ष, माह का भी निर्धारण यज्ञ के लिए आवश्यक था। इन सब का ज्ञान ज्योतिष के ज्ञान के बिना संभव नहीं था। ये बताया गया है कि ज्योतिष को भली भांति जानने वाला व्यक्ति ही यज्ञ का यथार्थ ज्ञाता होता है। इस प्रकार प्राचीन ज्योतिर्विद्या का उद्देश्य समय-समय पर होने वाले यज्ञों का मुहूर्त एवं काल निर्धारण, निर्धारित करना था। उस काल की आवश्यकताओं के लिए यह पर्याप्त था। गुप्तकाल के पूर्व भारतीय ज्योतिष के विषय में हमारी जानकारी अति अल्प है। संभवतः है प्राचीन काल के भारतीय ज्योतिष ज्ञान पर मेसोपोटामिया का प्रभाव था। ईसा की प्रारंभिक शताब्दियों से ज्योतिष पर यूनानी प्रभाव के विषय में स्पष्ट सूचना मिलने लगती है। बृहत संहिता में यवनों को ज्योतिष का जन्मदाता होने के कारण ऋषियों के समान पूज्य बताया गया है। भारतीय ग्रंथों में ज्योतिषियों के पांच सिद्धांतों पैतामह, वासिष्ठ, सूर्य, पोलिस तथा रोमक उल्लेखित हैं। इनमें अंतिम दो की उत्पत्ति यूनान से मानी गई है। रोमन सिद्धांत के संबंध में वराहमिहिर ने जिन नक्षत्रों का उल्लेख किया है वे यूनानी लगते हैं। पोलिस सिद्धांत सिकंदरिया के प्राचीन ज्योतिषी पाल के सिद्धांतों पर आधारित प्रतीत होता है। ज्योतिष के माध्यम से यूनानी भाषा के अनेक शब्द संस्कृत तथा बाद की भारतीय भाषाओं में प्रचलित हो गए। गुप्त काल में संस्कृत के अन्य पक्षों के साथ साथ ज्योतिष एवं खगोल विद्या का भी सर्वांगीण विकास हुआ। इस समय तक खगोल विद्या का अध्ययन इतना अधिक लोकप्रिय हो गया था कि कालिदास जैसे कवियों ने भी इसका अनेक सह उल्लेख किया। गुप्तकाल के इतिहास प्रसिद्ध ज्योतिषी आर्यभट्ट प्रथम एवं वराहमिहिर हैं।
आर्यभट्ट प्रसिद्ध खगोलविद होने के साथ साथ महान गणितज्ञ भी थे। आर्यभट्ट का जन्म पाटलिपुत्र में चार सौ छिहत्तर ईस्वी के लगभग हुआ। तेईस वर्ष की आयु अर्थात चार सौ निन्यानवे ईस्वी में उन्होंने अपने प्रसिद्ध ग्रंथ आर्यभट्टीयम् की रचना की थी। ज्योतिष के प्रगति की निश्चित एवं प्रत्यक्ष जानकारी हमें इसी ग्रंथ से मिलती है। आर्यभट्ट प्रथम ज्योतिष पर लेखनी उठाने वाले प्राचीनतम ज्ञात ऐतिहासिक व्यक्ति थे। निसंदेह वे भारत द्वारा उत्पन्न महान वैज्ञानिकों में से हैं। उन्हें सिकंदरिया के यूनानी ज्योतिषियों के प्रमुख सिद्धांतों और निष्कर्षों का अच्छा ज्ञान था। साथ ही साथ अपने भारतीय पूर्व सूर्यों के ग्रंथों तथा पद्धतियों का भी उन्होंने ध्यानपूर्वक अध्ययन किया था। तथापि आर्यभट्ट ने किसी का भी अंधानुकरण नहीं किया तथा सभी प्रकार के पूर्वाग्रहों से रहित होकर अपने निष्कर्षों का प्रतिपादन किया। वे लिखते हैं कि मैंने खगोलीय सिद्धांतों के सच्चे झूठे समुद्र में गहरी डुबकी लगाई तथा अपनी बुद्धि रूपी नौका के माध्यम से सच्चे ज्ञान की मूल्यवान निमज्जित मणि का उद्धार किया। स्पष्टतः है उनके निष्कर्ष स्वयं के निरीक्षणों एवं अन्वेषणों पर आधारित थे। सिकंदरिया के खगोल संप्रदाय के निष्कर्षों का भी आर्यभट्ट ने अंधानुकरण नहीं किया, अपितु अपने अन्वेषणों एवं निरीक्षणों द्वारा उनमें परिष्कार भी किया। उनके मन में भारतीय धर्मशास्त्रों जैसे श्रुति, स्मृति, पुराण आदि के प्रति सम्मान था, लेकिन इनके द्वारा प्रतिपादित इस मान्यता को मानने से इन्होंने इनकार कर दिया कि सूर्य एवं चंद्र ग्रहणों का कारण राहु और केतु जैसे असुर हैं। उन्होंने यह मत दिया कि चंद्र या सूर्य ग्रहण चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ने से अथवा सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा के आ जाने से लगते हैं। आर्यभट्ट पहले भारतीय खगोल शास्त्री थे जिन्होंने ये खोज की कि पृथ्वी गोल है तथा अपने अक्ष के चारों ओर परिभ्रमण करती है। सूर्य स्थित है तथा पृथ्वी गतिशील है। चंद्रमा तथा दूसरे ग्रह सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं, उनमें स्वयं कोई प्रत्यक्ष प्रकाश नहीं होता है। उन्होंने ही जीवों के फलनों का पता लगाया तथा खगोल के लिए उनका उपयोग किया। दो क्रमागत दिनों की अवधि में वृद्धि या कमी को नापने के लिए सटीक सूत्र प्रस्तुत किया। ग्रहीय गतियों के विवरण की व्याख्या के लिए अधिचक्रीय सिद्धांत की स्थापना की। चंद्र की कक्षा में पृथ्वी की छाया के कोणीय व्यास को शुद्ध रूप से प्रकट किया। उन्होंने ये निश्चित करने के भी नियम बनाए कि किसी ग्रहण में चंद्रमा का कौन सा भाग आच्छादित होता है तथा ग्रहण की अवधि में अर्धांश तथा पूर्ण ग्रास का ज्ञान किस प्रकार किया जा सकता है। आर्यभट्ट ने वर्ष लंबाई, अर्थात तीन सौ पैंसठ point two five eight six eight zero five दिनों की बताई। ये टोलमी द्वारा मान्य लंबाई six three six five point two six three one five seven nine दिनों की यथार्थ अवधि के सन्निकट है। सूर्य की पराकाष्ठा के देशांतर तथा चंद्र के पातों के नक्षत्र काल विषयक उनके विचार भी सही हैं। ये सभी खगोल क्षेत्र में उन्नत ज्ञान के परिचायक हैं, किंतु यह खेद का विषय है कि हम उन पद्धतियों तथा परीक्षणों के बारे में कुछ भी नहीं जानते जिन्होंने इन उपलब्धियों को सुगम बनाया। दूरवीक्षण यंत्र के ज्ञान के अभाव में खगोल क्षेत्र में इतनी उच्च कोटि की उपलब्धि सचमुच आश्चर्य की बात कही जाएगी। पाश्चात्य जगत कोपरनिकस अर्थात चौदह सौ तिहत्तर से पंद्रह सौ तैंतालीस ईस्वी को ब्रह्मांड के सूर्य केंद्रित सिद्धांत का अन्वेषक मानता है, जबकि इसके शताब्दियों पूर्व भारतीय खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने इस सिद्धांत का पता लगाकर ब्रह्मांडीय गतिविधियों का केंद्र सूर्य को घोषित कर दिया था। आर्यभट्ट के बाद उनके शिष्यों निःशंक, पांडु पांडु रंगस्वामी तथा लाट देव द्वारा उनके सिद्धांतों की व्याख्या प्रस्तुत की। उन्हें सर्व सिद्धांत गुरु भी कहा जाता है। आर्यभट्ट के बाद भारतीय ज्योतिषियों में वराहमिहिर, जो छठी शताब्दी के माने जाते हैं, का नाम उल्लेखनीय है। यदि आर्यभट्ट गणित ज्योतिष के प्रवर्तक थे तो वराहमिहिर फलित ज्योतिष के प्रणेता के रूप में स्मरणीय हैं। वे उज्जैनी के निवासी तथा आदित्य दास के पुत्र थे। उनका गणित ज्योतिष संबंधी प्रसिद्ध ग्रंथ पंचसिद्धांतिका है, जिसमें ईसा की तीसरी चौथी शताब्दी में प्रचलित ज्योतिष के पांचों सिद्धांतों पैतामह, वासिष्ठ, रोमक, पोलिस तथा सूर्य का उल्लेख मिलता है। पंच सिद्धांतिका के प्रथम खंड में खगोल विज्ञान पर प्रकाश डाला गया है। ब्रह्मांडीय पिंडों का अस्तित्व, उनका परस्पर संबंध तथा प्रभाव संबंधी वराहमिहिर का ज्ञान आज भी हमें चमत्कृत करता है। इनमें मात्र सूर्य सिद्धांत संबंधी पांडुलिपि तथा टीकाएं भी इस समय प्राप्त हैं। वराहमिहिर ने विज्ञान की उन्नति में कोई मौलिक योगदान तो नहीं दिया, किंतु पंच सिद्धांतिका लिखकर उन्होंने ज्योतिष का बड़ा उपकार किया। यदि यह ग्रंथ नहीं मिलता तो ज्योतिष शास्त्र का इतिहास ही अपूर्ण रहता। पंच सिद्धांतिका के अलावा वराहमिहिर ने कुछ अन्य ग्रंथों जैसे बृहद जातक, बृहद संहिता तथा लघु जातक की भी रचना की थी। ये फलित ज्योतिष की रचनाएं हैं।
पौधों में होने वाले विभिन्न रोगों तथा उनके उपचार के क्षेत्र में भी उन्होंने बड़ा काम किया। विभिन्न औषधि के रूप में पौधों के गुणकारी उपयोग संबंधी उनके शोध आयुर्वेद की अमूल्य निधि हैं। वृहद संहिता, ज्योतिष, भौतिक भूगोल, वनस्पति तथा प्राकृतिक इतिहास का विश्वकोश ही है। आर्यभट्ट तथा वराहमिहिर के बाद भारतीय ज्योतिषियों में ब्रह्मगुप्त का नाम प्रसिद्ध है। इनके प्रसिद्ध ब्रह्मस्फुट सिद्धांत के कुल 24 अध्यायों में से 22 ज्योतिष से संबंधित हैं। खंड खाद्य इनका दूसरा ग्रंथ है। ब्रह्मगुप्त को इस बात का श्रेय जाता है कि अरबों में ज्योतिष का प्रचार सर्वप्रथम उन्होंने ही किया। उनके ग्रंथों का अलबरूनी द्वारा अनुवाद किया गया। उनके सिद्धांतों का विदेशों में बड़ा सम्मान था। सांचों के अनुसार प्राच्य सुधार के इतिहास में ब्रह्मगुप्त का स्थान अत्यंत ऊंचा है। टोलमी के पूर्व उन्होंने ही अरब के निवासियों को ज्योतिष का ज्ञान सिखाया था। भारतीय खगोल शास्त्री अच्छे गणितज्ञ भी थे तथा इस विषय में उनका ज्ञान यूनानियों की अपेक्षा अधिक था। गणित के माध्यम से ही भारतीय खगोल विद्या यूरोप पहुंचाई गई। सातवीं शताब्दी के सीरियाई ज्योतिषविद सिविरस सिवोखत को इसकी महानता का ज्ञान तथा बगदाद के खलीफा ने अपने यहाँ भारतीय खगोलविदों को नियुक्त कर रखा था। मध्यकालीन यूरोपीय खगोल शास्त्र में प्रचलित शब्द अक्ष अर्थात ग्रहपथ के सर्वोच्च स्थान निश्चित रूप से संस्कृत के उससे लिया गया है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने ज्योतिष एवं खगोल विद्या के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार से इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे मिलती रहेगी। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।